तो हमने यहाँ पर प्राचीन कालीन धर्मों में बौद्ध धर्म, जैन धर्म, शैव धर्म, वैष्णव धर्म को देखा। आज के वीडियो में हम देखेंगे Issai धर्म को, Eslam धर्म को और Parsi Dharm को। Issai धर्म के संस्थापक थे ईसा मसीह। और ईसा मसीह के जन्म की बात करें तो जेरूसलम के निकट बैथलहम नामक स्थान पर इनका जन्म हुआ था। यहाँ से क्वेश्चन सीधे बनते हैं, मैंने अंडरलाइन इनको कर दिया है। तो Issai धर्म के संस्थापक थे ईसा मसीह और इनका जन्म हुआ था जेरूसलम के निकट बैथलहम नामक स्थान पर। माता का नाम था मैरी और पिता का नाम था जोसेफ। तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है तीनों ही कि संस्थापक कौन थे, इनका जन्म कब हुआ, माता का नाम क्या था और पिता का क्या नाम था। तो याद रखने हैं ये तीनों चारों फैक्ट। ईसा ने अपने जीवन के प्रथम तीस वर्ष एक बढ़ई के रूप में बिताए थे। तो याद रखना है, अपने जीवन के प्रथम तीस वर्ष एक बढ़ई के रूप में बिताए उन्होंने। कहाँ पर बिताए? वो बिताए थे बैथलहम के निकट नाजरेत में। ईसा मसीह के प्रथम दो शिष्य थे। शिष्य पूछे जाते हैं, एक का नाम था एड्रूस और दूसरे का नाम था पीटर। तो ईसा मसीह के दो शिष्य थे, एड्रूस और पीटर। ईसा मसीह को तैंतीस ईस्वी में सूली पर चढ़ाया गया था और इनको सूली पर किसने चढ़ाया था, किस गवर्नर के आदेश पर चढ़ाया गया था, ये क्वेश्चन आता है। तो रोमन गवर्नर थे पोंटियस, इन्होंने इनको सूली पर चढ़ाया था। तो Issai धर्म की हम बात कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। Issai धर्म का सबसे पवित्र चिन्ह कौन सा है? तो वो है क्रॉस। Issai जो है त्रितत्व में विश्वास रखते थे, वो तत्व कौन से हैं? ईश्वर पिता, ईश्वर पुत्र, ईश्वर पवित्र आत्मा। तो यहाँ पर इम्पोर्टेंट है कि वो उनको सूली पर कब चढ़ाया गया और किसके द्वारा चढ़ाया, यानी कौन से गवर्नर थे और इनका पवित्र चिन्ह कौन सा है और उनका विश्वास किस में था, तो त्रितत्व में था। और बात करें Issai धर्म का प्रमुख ग्रंथ कौन सा है, तो वो बाइबल है। ईसा मसीह के जन्म दिवस पर जो कि आप देखते हैं क्रिसमस डे बनाया जाता है, वो ईसा मसीह के जन्म दिवस पर बनाया जाता है। तो Issai धर्म से संबंधित हमने इंपॉर्टेंट फैक्ट देखे। अब हम बात करेंगे Eslam धर्म की। Eslam धर्म को देखते हैं हम, हजरत मोहम्मद ये संस्थापक हैं इनके, हजरत मोहम्मद Eslam धर्म के। इनका जन्म पाँच सौ सत्तर ईस्वी में हुआ था। कहाँ पर हुआ ये क्वेश्चन बनता है, तो मक्का में इनका जन्म हुआ था पाँच सौ सत्तर में हजरत मोहम्मद का, जो कि संस्थापक किसके हैं, Eslam धर्म के। हजरत मोहम्मद के पिता का क्या नाम था? तो अब्दुल्ला इनके पिता का नाम था। माता का नाम था अमीना।
और बात करें कि इनको ज्ञान प्राप्ति कहाँ से हुई, कब हुई, तो इनको मक्का के पास हीरा नामक गुफा है, उसमें इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी 610 ईस्वी में।
ज्ञान प्राप्ति के बाद देखेंगे यहाँ पर है कि Eslam धर्म के संस्थापक कौन थे, तो हजरत मोहम्मद, जो कि हम देख चुके हैं। इनकी जो शादी है पच्चीस वर्ष की अवस्था में खदीजा नामक विधवा के साथ हुई थी। ये एक व्यापारी थी खदीजा, और इन्हीं के साथ ये व्यापार शुरू करते हैं और आगे चलकर इन्हीं से ये विवाह कर लेते हैं।
इनकी एक पुत्री है, इनका नाम था फातिमा। तो पुत्री का नाम फातिमा और दामाद का नाम था अली हजरत हुसैन, अली हजरत हुसैन और पुत्री का नाम है फातिमा। इनके दामाद का नाम याद रखना है अली हसरत हुसैन, क्योंकि इनके बाद यही बनते हैं। 24 सितंबर 622 ईस्वी को पैगंबर मोहम्मद हजरत ने एक यात्रा की थी मक्का से मदीना। इस मक्का से मदीना यात्रा को Eslam जगत में मुस्लिम संवत के नाम से जाना जाता है। मुस्लिम संवत कह दीजिए या हिजरी संवत कर, कर दीजिए, एक ही बात है। तो मोहम्मद हज़रत मोहम्मद ने मक्का से मदीना की यात्रा की थी। इस Eslam जगत में क्या कहते हैं, क्वेश्चन आता है तो ध्यान रखना है, इसे कहते हैं हिजरी संवत। यात्रा कब की थी? 24 सितंबर 622 को की थी। तो ये ध्यान रखना है, मक्का से मदीना यात्रा को क्या कहा जाता है? मुस्लिम संवत कहा जाता है। देवदूत गैब्रियल ने पैगंबर मोहम्मद को कुरान अरबी भाषा में संप्रेषित की थी। तो ये भी ध्यान रखना है, कुरान को अरबी भाषा में संप्रेषित किसने की थी? गैब्रियल ने की थी हजरत मोहम्मद को। Eslam धर्म का पवित्र ग्रंथ कौन सा है? तो वो है कुरान। नमाज के अवसर पर मक्का की ओर की दिशा को किबला कहा जाता है। दिशा को क्या कहा जाता है? मक्का की ओर जो दिशा होती है उसको किबला। पैगंबर मोहम्मद ने कुरान की शिक्षाओं का उपदेश दिया था। कुरान की शिक्षाओं का उपदेश किसने दिया? मोहम्मद, हजरत मोहम्मद ने। पैगंबर मोहम्मद के उत्तराधिकारी क्या कहलाए? खलीफा कहलाए ये। तो पैगंबर मोहम्मद के उत्तराधिकारी खलीफा कहलाए। हजरत मोहम्मद की मृत्यु हुई थी 8 जून 632 को। इनके बाद इनको मदीना में दफनाया गया। ठीक है, मृत्यु कब हुई है? 8 जून 632 में। ये ध्यान रखना है कि इनको दफनाया कहाँ पर गया था, तो मदीना में इनको दफनाया गया था। हज़रत मोहम्मद की मृत्यु के बाद Eslam धर्म जो है दो भागों में बट गया था, दो पथों में बट गया था। वो कौन से थे? एक का नाम था सुन्नी, दूसरे का नाम था शिया। और बात करें सुन्नी और शिया क्या थे, तो सुन्नी उसे कहते हैं जो सुन्ना में विश्वास करते हैं। और सुन्ना क्या था? तो ये पैगंबर मोहम्मद के कथनों और कार्यों का विवरण ग्रंथ है सुन्ना, तो सुन्नी लोग इसको मानते थे। शिया की बात करें तो अली हुसैन की शिक्षाओं में विश्वास करते थे ये, तथा उन्हें मोहम्मद का न्याय सम्मत उत्तराधिकारी मानते थे। तो हमने देखा सुन्नी और शिया को, तो ध्यान रखना है, क्वेश्चन आता है सुन्नी कौन थे, तो सुन्ना में विश्वास करते थे, यानी हजरत मोहम्मद के कथनों और कार्यों को मानते थे ये। इनका ग्रंथ है सुन्ना, इसमें विश्वास करते थे। और शिया की बात करें तो हजरत मोहम्मद के जो दामाद थे अली हुसैन, उनकी शिक्षाओं को मान विश्वास करते थे, उन, उनको मानते थे ये, और इन्हीं को अली हुसैन को ही मोहम्मद का न्याय सम्मत उत्तराधिकारी मानते थे शिया। तो यहाँ पर सुन्नी और शिया को ध्यान रखना है, क्वेश्चन आता है यहाँ से।
अली की 661 में हत्या कर दी गई और इनके पुत्र थे अली के हुसैन। इनकी हत्या 680 में करबला नामक स्थान पर कर दी गई। करबला कहाँ पर है? इराक में। यहाँ पर हुसैन की हत्या कर दी गई। इन दोनों की हत्या ने शिया को निश्चित मत का रूप दे दिया। सर्वप्रथम पैगंबर साहब का जीवन चरित्र इब्न इसाक ने लिखा। ये क्वेश्चन बनता है तो इसको ध्यान रखना है। सर्वप्रथम पैगंबर साहब का जीवन चरित्र किसने लिखा? तो ये लिखा था इब्न इसाक ने। नेक्स्ट हम देखेंगे एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट, मोहम्मद पैगंबर के जन्मदिन पर ईद ए मिलाद उन नबी पर्व मनाया जाता है, जिसको आप ईद बोलते हैं, वो मोहम्मद पैगंबर के जन्मदिन पर मनाया जाता है। Eslam जगत में खलीफा पद जो है 1924 ईस्वी तक रहा, क्योंकि उसी वर्ष इसे तुर्की शासक मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने समाप्त कर दिया था। तो Eslam जगत में खलीफा पद जो है कब तक रहा? 1924 तक, क्योंकि तुर्की के जो शासक थे मुस्तफ़ा कमाल पाशा, इन्होंने इसको बाद में समाप्त कर दिया था। वीडियो के लास्ट में हम देखेंगे Parsi Dharm को। यहाँ से भी क्वेश्चन आता है, इनके ग्रंथ से क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि पारसियों का धार्मिक ग्रंथ कौन सा है, तो वो है जेंदा अवेस्ता। तो यहाँ पर देखेंगे हम इम्पोर्टेंट फैक्ट कि इन धर्मों के अतिरिक्त Parsi Dharm के पैगंबर जरथुश्त्र थे। कौन थे? जरथुश्त्र, जिनकी शिक्षाओं का संकलन हमें जेंदा अवेस्ता नामक ग्रंथ में मिलता है। तो क्वेश्चन बनता है ये कि पारसियों का धार्मिक ग्रंथ है ये जेंदा अवेस्ता, तो ये पूछा जाता है, इसको याद रखना है। Parsi Dharm के अनुयायी एक ईश्वर अहूर को मानते हैं। Parsi Dharm के अनुयायियों को अग्नि पूजक कहा जाता है। तो यहाँ से क्वेश्चन ये भी बनता है कि किस अनुयायियों को अग्नि पूजक कहा जाता है, तो Parsi Dharm के अनुयायियों को अग्नि पूजक कहा जाता है। और इनका जो धार्मिक ग्रंथ है पारसियों का वो कौन सा है, तो वहाँ से क्वेश्चन बनता है। तो यहाँ से दो क्वेश्चन अक्सर रिपीट होते हैं कि इनके अनुयायियों को क्या कहा जाता है, तो अग्नि पूजक कहा जाता है। इनका धार्मिक ग्रंथ कौन सा है, तो जेंदा अवेस्ता है। और इसके, इस ग्रंथ का मूल शिक्षा का सूत्र क्या है, तो वो है सद्विचार, सद्वचन और सद्कार्य।